बंगलादेश से मिली टेस्ट सीरीज में हार के बाद शान वसूब ने क्या कहा अपने ब्रेयर्स के बारे में बंगलादेश से मिली हार के बारे में कहा पर गलती रहे ही उसके बारे में तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि शान वसूब ने पोस्ट मैच प् पाकिस्तान उसकी बाद उन्होंने क्या कहा किन चीजों पर बातशीत की क्या क्या सीखा और क्या क्या वो आगे इंप्रूफ कर सकते हैं और पर्टिकुलर्ली किसी खिलाडी को टार्गेट ही या यह नहीं किया गुसारा इस वीडियो में आपको बताने वाला तो सबसे पहले तो तो हसा ब्रीफ करेता हूं कि पस्तान बंग्यदेश से पहली बार किसी टेस्ट सेरीज में आरी है इतियास माहिए बार हुआ है लगतार 20 5्म ओधेश ने पहले बार टेस्ट सीरीज पाकिस्तान द्वारा ही है, वाइट वॉश किया है, फूपना साफ किया है, वो भी उनके घर पर, बागवादिश वड़ी एक्साइटेड है, बागवादिश वड़ी खुश है, और पाकिस्तान, पाकिस्तान द्वी मैच अपने घर पर नहीं जीत पाई है, तो शान दे, पाकिस्तान यहार के बाद क्या कहा, यह मैं आपको बतार दा हूँ, सबसे पहला हूँ नहीं कहा कि मैं बहुत जादा डिसपॉंटेड हूँ, नियाश हूँ, हम बहुत अच्छे, एक्साइड़ेड है, हम अपना पहर पर खेलेंगे सारे मैचेस, और उसके बाद यह भी कहा है कि भाई, ऑस्टेलिया में चीजे हुई थी, वही चीजे अभी भ हो रही है, तो हम में वहाँ से गोई भी पाथ वा लेसन जो नहीं सिहा, फिर यह भी कहा गया कि हमें कहा गया था हम अच्छा ड्रिकेट खिलने थे ऑस्टेलिया में, बस हम अपनी काम जो अच्छे से नहीं कर रहे थे, इस पर हमको काम करने की ज़रुद थी, बट वो चीज है जरूरी होती है, फिर यह उनों नहीं का किया पहले टेसमें जो हमने चार फास गेंबास खिलाए थे ना, जो चार पेसर उसका दारन ये था कि हमने सोचा था कि यार वर्ट रोड जो है, मैनेज करना तो वहाँ सा आसान हो जाएगा, और इस जो सेटिंड डेसमें वहाँ इस पर भी शानमसूत को कहीने रही होने एक खिलाए उसका है, हमने शाहिन चाफरे के कुपार किया, बट उने बाद में रगा कि नहीं यार एक गेंबास की कमी थी, प्र श्पिनर्स वो तीन फास बोल्र के काल्ड, हम मैच नहीं जीत सकते थे शाद एक और गेंबास की कमी लगी शानमसूत को उनों ने कहा तिल कहा कि 204 पर एक अच्छा स्पोर था पहनी पारी में वोजे और सही मयूग को और जादा रण मनाने थे जैसे कि रितंदास ने मनाए बट हम नहीं बना पाए उनों ने कहा कि इस पर हम को काम करने की ज़ुरत है और साथी साथ यह भी कहा क हमें हर हार के साथ सब तुष्णा को सुनाया सीखने को मिलता है तो यह पता चला है और उनों ने यह भी कहा है कि शाहीन और नसीम जो है वह उनको हमें रेस्ट देने की ज़रप्ती वर्टूर मैनेज करने की क्योंकि यह पिछले करी समय से लगातार खिल रहे हैं और हम बार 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 इने जो है फोर्स नहीं कर सकते फिर उनने कहा है कि और और अगली वार हमें प्रिपेर होकर आना पड़ेगा और उनों ने कहा कि आप लंबा डॉट सीजन पढ़ा हुआ है और हमें इंगेंड के बहुत अच्छी से प्रिपर होना पड़ेगा क्योंकि अब इसके आप इंग्लेंड जो है पाकिस्तान जा रही है वहाँ पर टेस्ट मैचेस की सीरीज है तो शानमसूद ने बेसिकली पूरी कम्यों पर गोड़ दिया और कहीं नहीं सवाल उठाए है हागा कि बाबर आजम की बारे में इनों ने डिरेक्टी नहीं कहा हुप के बारे में कहा क यह शानमसूद की पोस्ट मैच प्रिजेंटेशन है और आप को यह वेडियो पसंद आए होगा और आप भी कॉमेंट के खीजिएगा कि बाई पाकिस्तान क्रिकेट में कहां पर सुदार के जरुत है और कैसे पाकिस्तान क्रिकेट इससे बहतर था सकता है क्योंकि पूरे इस्टेग्राम ट्विटर हर जवे पर हम वजो दें तुँ वहाँ पर हमें फॉलो कीजिएगा लाइक कीजिएगा और बस देखते रहे ही देवेंशी और प्यार देते रहे ही थैंक्यू सो मच